हेलो गाइज, आप सभी साथियों का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल toppers इन पर। तो यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट दो तीन अपडेट है, चाहे शिक्षक भर्ती को लेकर के अपडेट हो, योगी जी ने क्या उसके बारे में बात किया, इन सभी चीजों पर हम बात करेंगे। aro aro के दोबारा पेपर को लेकर के क्या अपडेट है और बच्चे उसको लेकर के क्या कर रहे हैं उस पर भी अपडेट है। यूपीपी की नई नोटिस जारी हुई है और उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती को लेकर के अपडेट है। तो इन सभी चीजों पर हम लोग बात करने वाले हैं, लेकिन अगर आप उस चैनल पर नए हैं तो प्लीज सबसे पहले आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो
चलिए तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम लोग बात करने वाले हैं B.ED संयुक्त प्रवेश परीक्षा यानी B.ED ENTRANCE EXAM की बेस्ट बुक के बारे में, जो कि आपको चक्षु पब्लिकेशन की मिल जाएगी। आप यहां पर देख सकते हैं पूरी स्टडी गाइड बुक है, सिलेबस के अनुसार बनाया गया है, नवीनतम पैटर्न पर आपको ये जो है बुक देखने को मिल जाएगा। किससे कितने कितने नंबर आते हैं, सिलेबस क्या है, पैटर्न क्या है, वो सारी चीज़ें आपको इस बुक में देखने को मिल जाएंगी। और इसमें आपको प्रीवियस ईयर पेपर भी देखने को आपको मिल जाएगा और साथ ही साथ पूरी कंप्लीट गाइड है, यानी ये बुक पढ़ लेंगे तो आपका जो B.ED ENTRANCE EXAM है इससे बाहर आपका नहीं आने वाला है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप किसी भी अगर बुक स्टोर पर भी लेना चाहते हैं तो वहां से भी आप ले सकते हैं। साथ ही साथ आप लोगों को स्क्रीन पर यहां पर दो बुक इनकी और दिख रही है, अगर आपको चाहिए तो ये भी आप बुक जो है आप ले सकते हैं। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर आप ले लीजिए इसको।
तो आप सभी लोगों को पता होगा कि यूपी में शिक्षकों के लाखों पद रिक्त हैं, ये किसी से बात छिपी नहीं हुई, लेकिन बस सिर्फ जो हमारे माननीय शिक्षा मंत्री हैं संदीप सिंह जी, उनको ये बात नहीं पता है या उनको ये बात पता है तो वो इग्नोर कर रहे हैं इन चीजों को। और बार-बार जब उनसे पूछा जाता है कि बताइए शिक्षक भर्ती आप कब ला रहे हैं यूपी में, तो वो एक ही चीज बताते हैं कि हमारे यहाँ अनुपात समानुपात बराबर है, इसलिए अभी तो फिलहाल शिक्षक भर्ती नहीं है, भविष्य में हम लोग देखेंगे इसके बारे में। फिलहाल ये आंकड़ा जो है निकल कर आया है, माननीय योगी जी ने खुद स्टेटमेंट दिया है। ये देख सकते हैं कि उत्तर प्रदेश के बजट सत्र के दौरान यहाँ पर इन्होंने कहा कि विगत छह साल में शिक्षा के क्षेत्र में किए गए प्रयासों का परिणाम है कि चालीस लाख बच्चे उत्तर प्रदेश के बेसिक शिक्षा परिषद के स्कूलों में बढ़े हैं। अब जरा यहां पर एक चीज हमको आप लोग ही बताइएगा, छह साल पहले यानी कि हम बात करें तो अठारह उन्नीस के आसपास में जो है भर्ती आई थी, अड़सठ हजार उनहत्तर हजार की भर्ती, दो ही भर्ती हुई है एक अच्छी खासी भर्ती में। वो भर्तियां आई थी जब उतने पद उत्तर प्रदेश में रिक्त थे। चलो मैं मान लेता हूं एक तरीके से कि उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती हुई, जो उत्तर प्रदेश में शिक्षक भर्ती के पद थे वो भर गए। लेकिन उसके बाद जब ये आप दावा कर रहे हो कि चालीस लाख बच्चे बढ़ गए, तो जब चालीस लाख बच्चे बढ़ गए तो जाहिर सी बात है उनको पढ़ाने के लिए शिक्षकों की भी आवश्यकता होती, भाई होनी तो चाहिए ना भाई, चालीस लाख बच्चों को पढ़ाने के लिए शिक्षकों की आवश्यकता होगी, तो वो शिक्षक कहाँ चले गए भाई, उनके लिए तो कोई नियुक्ति नहीं हुई ना। तो आप एक तरफ तो ये दावा कर रहे हैं कि हमने इतनी बढ़िया जो है व्यवस्था कर दी है स्कूलों में कि लोग अब सरकारी स्कूलों में एडमिशन ले रहे हैं, और दूसरी तरफ जब शिक्षा मंत्री जी से भर्ती के बारे में पूछा जाता है तो उनका अनुपात समानुपात बराबर हो जाता है बिना किसी भर्ती निकाले, कोई भर्ती भी वो नहीं करवा रहे हैं और उनके अनुपात समानुपात भी उनका बराबर हो जा रहा है। तो ऐसे में यहाँ पर, अ, जो है खुद दावा एक तरफ से किया जा रहा है कि इतने लाख बच्चे बढ़ गए हैं, लेकिन शिक्षक भर्ती का नाम यहाँ पर कोई नहीं ले रहा है। वन टू फाइव हो चाहे सिक्स टू एट हो। चलो मैं टीजीटी पीजीटी की बात कर लेता हूँ कि दो साल पहले इन्होंने एक वैकेंसी लगभग निकाली थी इकतालीस सौ तिरसठ पदों पर, उसकी जो है अभी एग्जाम डेट ही नहीं घोषित हुआ है। लेकिन फिलहाल के लिए अगर हम यहाँ पर बात करें तो अभी शिक्षक भर्ती को लेकर के one two five six two eight को लेकर के कोई भी कुछ बोलने को तैयार नहीं है। बस खाली ये बड़े बड़े डींगे हाँके जाते हैं कि नहीं भाई हमारे पास इतने बच्चे जो है नए नए एडमिशन ले लिए हैं। फिलहाल और भी कुछ अपडेट है उसको भी हम देखेंगे। पेपर लीक को लेकर के योगी सरकार की किरकिरी हो चुकी है। कोई भी पेपर होता है योगी जी की सरकार में वो पेपर लीक ही होता है, इसको कोई माने या फिर ना माने। यहाँ पर कितने पेपर हैं, कौन कौन लीक हुए हैं, सबके बारे में ब्यौरा यहाँ पर दे दिया गया है कि यूपी में युवाओं के भविष्य के साथ खिलवाड़, हर परीक्षा का पेपर होता है लीक। दो हज़ार सत्रह का दरोगा भर्ती लीक हुआ, दो हज़ार अठारह में यूपीपीसीएल यूपी ट्रिपल एससी का जो लोअर सबॉर्डिनेट था वो लीक हुआ, UP triple SC tubewell operator leak हुआ, ग्राम विकास अधिकारी तो इतना बुरा लीक हुआ कि उसका री एग्जाम आपको करवाना पड़ा, यूपी टेट लीक हुआ, यूपी बोर्ड का अंग्रेजी पेपर लीक हुआ, यूपी टेट दो हज़ार इक्कीस लीक हुआ और बीएड का ENTRANCE EXAM लीक हुआ, नीट यूजी फॉरेस्ट गार्ड दो हज़ार बाईस यूपी बोर्ड में फिर अंग्रेजी का प्रश्न पत्र, दो हज़ार तेईस में आरओ एआरओ जो आपने अभी हाल ही में देखा, इसकी भी परीक्षा जो है यहाँ पर लीक देखने को मिल रही है। हालांकि UP triple S C sorry UPPSC RO ARO की जो परीक्षा है उसकी जांच कमेटी ने शुरू कर दी है। आप देख सकते हैं कल जो है बच्चों ने यहाँ पर एक्स पर ट्रेंड भी कराया, तकरीबन सात से आठ लाख बच्चों ने जो है ट्वीट किया है कल एक्स पर, और इन्होंने बताया कि कैंसिल आर ओ सॉरी जो है यहाँ पर आर ओ आर ओ का exam cancel किया जाए। ये देखिए यहाँ पर लिखा भी है कि आर ओ ए आर ओ परीक्षा में पेपर लीक का दावा कर रहे छात्रों ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर अभियान छेड़ रखा है। Hashtag R O A R O paper leak, UPPSC we demand re exam और cancel R O A R O exam आज बुधवार को ट्रेंड करते रहे। वहीं दूसरी ओर भ्रष्टाचार मुक्त मोर्चा के अध्यक्ष कौशल सिंह की अध्यक्षता में सभी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म स्टडी चैनल ने हिस्सा लिया और इस मामले में खुलकर सामने आने की प्रतिबद्धता जाहिर की। प्रतियोगी छात्रों के अतिरिक्त आमजन अधिवक्ता एवं चयनित ऑफिसर ने भी सहयोग मांगा है। प्रतियोगी छात्र सत्रह फरवरी शनिवार दोपहर बारह बजे आयोग के अधिकारियों से वार्ता के लिए गेट नंबर तीन पर उपस्थित होंगे। तो कुल मिलाकर यहाँ पर जो जांच कमेटी है उसने जांच जो है शुरू कर दी है। बच्चे जो है अब दोबारा पेपर की मांग कर रहे हैं और यकीनन अगर पेपर लीक हुआ है तो पेपर दोबारा होना चाहिए। बच्चे एक बार फिर से मेहनत करके पेपर दे लेंगे, लेकिन अगर किसी भी गलत लोगों के हाथ पेपर लगा होगा तो जाहिर सी बात है बहुत सारे लोग इसको नकल करके पास हो जाएंगे और जो अच्छे बच्चे हैं वो पास नहीं हो पाएंगे। तो उसकी जांच शुरू हो चुकी है। बस यही है कि थोड़ा सा सही रूप से जांच हो जिससे जो दोषी हैं उन पर जो है कार्रवाई हो और दोबारा पेपर करवाया जा सके। चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ। अगली अपडेट है यूपीपी कांस्टेबल की जो परीक्षा आपकी सत्रह और अठारह तारीख को होने वाली है उसको लेकर के एक ऑफिशियल नोटिस जारी की गई है। और ये ऑफिशियल नोटिस इस क्रम में जारी की गई है कि बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनका नाम गलत हो जाता है, डेट ऑफ बर्थ गलत हो जाता है, फोटो उनकी गलत अपलोड हो जाती है। ऐसे लोगों को सेंटर में एंट्री करने में बहुत ज्यादा समस्या का सामना करना पड़ता है। तो ऐसे में यूपीपीएससी सॉरी यहाँ पर उत्तर प्रदेश पुलिस ने की तरफ से एक नोटिस जारी कर दी गई, ऑफिशियल नोटिस, कि अगर किसी का फोटो मैच नहीं हो रहा, किसी का नाम मैच नहीं हो रहा, किसी का डेट ऑफ बर्थ नहीं मैच नहीं हो रहा, तो उन लोगों को एंट्री किया जाए। लेकिन कुछ शर्त भी उन्होंने बताया है। उन्होंने कहा है कि उन बच्चों से उनकी ओरिजिनल आईडी, उसकी फोटोकॉपी और साथ ही साथ एक कलर युक्त फोटो भी वहां पर लेकर जाना होगा। तो अगर आपको कोई डाउट है, कोई करेक्शन है, कोई चीजें गलत है आपके एडमिट कार्ड में, तो आप लोगों को जो है वहां पर एक अपनी ओरिजिनल आईडी, आधार कार्ड तो जरूर लेकर जाना है, आधार कार्ड ओरिजिनल आईडी के रूप में आप ले जाइए, फोटो लेकर जाइए और उसकी फोटो कॉपी भी आप एक लेकर जाइएगा, ठीक है। और कलर फोटो तो होनी होनी चाहिए। तो इतनी चीजें आप लेकर जाओगे तो आपकी एंट्री वहां पर हो जाएगी। अगर आपको ये नोटिस पूरा पढ़ना है तो आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर आप पूरी नोटिस पढ़ सकते हैं। चलिए बात करते हैं उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में अड़सठ सौ पदों को चयनित को लेकर के जो छात्र हैं उन्होंने कल जो है यहाँ पर आ, सरकार पर आरोप लगाया है कि ये हाई कोर्ट में ठीक से पैरवी नहीं कर रहे हैं। लिखा है कि हाई कोर्ट में ठीक से पैरवी न करने का आरोप लगा, उनहत्तर हजार शिक्षक अभ्यर्थी शिक्षक भर्ती अभ्यर्थियों ने किया प्रदर्शन। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती के अभ्यर्थियों की नाराजगी कम नहीं हो रही है। हाईकोर्ट में सरकार की तरफ से ठीक से पैरवी न होने का आरोप लगाते हुए अभ्यर्थियों ने बुधवार को गोल्फ क्लब चौराहे पर प्रदर्शन किया। कुछ देर चले प्रदर्शन के बाद पुलिस ने अभ्यर्थियों को जबरदस्ती बस में बैठाकर इको गार्डन पहुंचा दिया। शिक्षक भर्ती अभ्यर्थी काफी दिनों से इको गार्डन में अड़सठ सौ पदों पर नियुक्ति के लिए आंदोलन कर रहे हैं। अभ्यर्थियों ने मंगलवार को बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री संदीप सिंह के आवास का घेराव किया। इसी क्रम में आज वह मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से मिलने के लिए उनके आवास की तरफ जा रहे थे। पुलिस ने उन्हें रास्ते में ही रोक लिया। अभ्यर्थी धरने पर बैठ गए। इसे लेकर उनकी पुलिस से तीखी नोकझोंक भी हुई। कुछ महिला अभ्यर्थी छोटे बच्चे भी लेकर आई थी। अभ्यर्थी का नेतृत्व कर रहे अभ्यर्थियों का नेतृत्व कर रहे विजय प्रताप ने कहा कि अड़सठ सौ आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों की सूची आए दो साल होने हैं, लेकिन अभी तक नियुक्ति नहीं मिली है। तो ये चीजें हैं और लगातार छात्र जो इसकी मांग कर रहे हैं, कई चीजें हैं, चाहे आरक्षण का मामला हो, चाहे एक नंबर वाला मामला हो, बहुत सारी जो है विसंगतियां अभी भी उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में देखने को मिल रही है। फिलहाल जो भी अपडेट होगी वो मैं आपको चैनल के माध्यम से बताऊंगा, तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लें। जय हिंद, जय भारत।